देखिए, देश के अलग अलग कोर्ट और अपीलेट अथॉरिटी में जितने भी टैक्स के पुराने पेंडिंग केसेस पड़े हुए हैं उनको निपटाने के लिए सरकार एक बार फिर से बजट में एक महत्वपूर्ण ऐलान कर सकती है। CNBC के सूत्रों से जानकारी मिली है कि जो पुरानी जो इनकम टैक्स की स्कीम थी, VivadSeVishwas स्कीम, और जो CUSTOM DUTY से रिलेटेड स्कीम थी, SabkaVishwas लीगेसी डिस्प्यूट स्कीम, इन दोनों का पार्ट टू का ऐलान किया जा सकता है और सरकार ऐसी स्कीम को लाने पर विचार कर रही है। अब इसमें जो पहला जो इनकम टैक्स की स्कीम होगी उसमें सेल्फ डिक्लेरेशन देना होगा और सेल्फ डिक्लेरेशन देने के बाद जो पेनल्टी और साथ ही साथ जो बकाया टैक्स और इंटरेस्ट होगा अगर उसका पेमेंट करते हैं तो जो पुराने केसेस हैं वो इनकम टैक्स अपनी तरफ से हटा लेगी। तो ये इस तरह की स्कीम है। हालांकि देखें तो जो जो पेनल्टी होती है वो इनकम टैक्स की काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन इसमें जो पेनल्टी होगी मैक्सिमम बीस परसेंट तक हो सकती है। कुछ इसी तरह की चीज़ें जो CUSTOM DUTY से रिलेटेड जो पहले स्कीम थी, SabkaVishwas प्रॉपर्टी डिस्प्यूट स्कीम थी, उसको लेकर भी ऐलान किया जा सकता है। और इसमें जो CUSTOM DUTY से जुड़े हुए जितने भी टैक्स के मामले हैं उसमें क्लासिफिकेशन, वैल्यूएशन और एग्जम्पशन से जुड़े हुए जितने भी विवाद हैं उनको निपटाने पर सरकार का जोर होगा। सरकार का मानना है कि इससे करीब अड़तीस हज़ार करोड़ रुपए का रेवेन्यू अर्न हो सकता है, क्योंकि आपको याद होगा कि पिछली बार जब 2019 में इनकम टैक्स का और 2020 में CUSTOM DUTY का जो एमनेस्टी स्कीम का ऐलान किया गया था तो उसमें सरकार को अच्छा खासा रेवेन्यू कलेक्शन हुआ था। दोनों स्कीम में कुल मिलाकर करीब बानवे हज़ार करोड़ रुपए मिले थे। तो सरकार को लगता है कि एक तो सबसे बड़ा बात है कि सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा मिलेगा इस स्कीम से, और दूसरी तरफ से जो रेवेन्यू कलेक्शन है उसको भी बढ़ाने का एक बड़ा मौका एमनेस्टी स्कीम के जरिए मिल सकता है।
जी आलोक।